इस क्वेश्चन में हमें ये प्रूव करना है। यहाँ पे हम एल एच एस लेते हैं, ये मेरा कुछ ऐसे आ जाएगा। यहाँ पे हम नोटिस करें साइन की डिफरेंट वैल्यूज़ ऐड हो रही हैं, तो हमारा फॉर्मूला यूज़ होगा यहाँ पे ये वाला sine x plus sine y equal to this. यहाँ पे हमें डिसाइड करना पड़ेगा कि हम यहाँ पे कौन-कौन सी दो वैल्यूज़ लें साइन की जो ऐड हो रही हैं। अगर मैं यहाँ पे लूँ साइन सिक्स एक्स और साइन टू एक्स, तो मेरा यहाँ पे x plus y by two हो रहा है, यानी यहाँ पे six x plus two x by two होगा, यानी eight x by two, four x आएगा मेरा। यानी अगर मैं ये दोनों को सम लूँ तो मेरा साइन फोर एक्स की टर्म आएगी और यहाँ पे भी साइन फोर एक्स है तो ये कॉमन आ सकता है, इसलिए मैं यहाँ पे लेता हूँ एक्स को लेता हूँ यहाँ पे सिक्स एक्स इस फॉर्मूले में, वाई को लेता हूँ टू एक्स। इसे सॉल्व करते हैं तो ये मेरा कुछ ऐसे आ जाएगा। यहाँ नोटिस करो एक साइन फोर एक्स की टर्म आ गई सॉल्व करके और एक कॉस टू एक्स की टर्म आ गई। अब राइट साइड में मेरा टू साइन फोर एक्स है और यहाँ लेफ्ट साइड में भी टू साइन फोर एक्स है, तो इसे कॉमन ले लेते हैं। यहाँ से बचेगा कॉस टू एक्स, यहाँ से कुछ भी नहीं बचेगा यानी वन बचेगा, तो ये मेरा आ गया cos two x plus one. अब कॉस टू एक्स का फॉर्मूला होता है two cos square x minus one, इसे इनपुट कर देते हैं यहाँ पे, तो ये मेरा कुछ ऐसे आ जाएगा, minus one plus one cancel हो जाएंगे, ये कुछ ऐसे आ जाएगा। इसे हम फर्दर सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा four sine four x into cos square x, ये मेरे आर एच एस के इक्वल है, तो एल एच एस और आर एच एस इक्वल आ गए, हेंस प्रूव्ड।